हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल Target Gurukul पर। बहुत ही डिमांडिंग टॉपिक पर वीडियो लाए हैं आप सभी के डिमांड पर। जी हाँ, ABC ID क्या होती है, बच्चे बहुत सारे कमेंट्स करके पूछ रहे हैं, बहुत कंफ्यूजन में है कि ABC ID create कैसे करनी है। दरअसल लखनऊ विश्वविद्यालय की तरफ से अभी कुछ दिन पहले ही यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया कि अब आप सभी बच्चों को जो कि आप सेमेस्टर एग्जाम में हैं, सभी को एक ABC ID create करनी होगी, ठीक है। लेकिन ये ABC ID होती क्या है इस पर जानेंगे, इसके क्या बेनिफिट्स हैं और ये कैसे बनाई जाएगी, Step By Step हम यहाँ पर जानेंगे, ठीक है। सबसे पहले कि ये ABC ID क्या होती है। दरअसल ABC ID एक ऐसी आईडी है जिसके थ्रू आपके जितने भी एकेडमिक यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स हैं वो डिजिटली एक जगह पर कलेक्ट किए जाते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन है जिसका आप सभी लोग जानते होंगे, मोस्टली बच्चे, ठीक है, इसी के थ्रू आप लोगों ने यहाँ पर अपना स्कॉलरशिप भरा होगा, वो है डिजी लॉकर, ठीक है। मोस्टली बच्चे इस बार इस एप्लीकेशन से परिचित होंगे, डिजी लॉकर, जो कि आपको पता है कि गवर्नमेंट से पूरी तरीके से ऑथराइज्ड है, ठीक है। जितने भी आपके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, ठीक है, चाहे वो आपका आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, इनकम सर्टिफिकेट हो, कास्ट सर्टिफिकेट हो, ठीक है, ड्राइविंग लाइसेंस हो, वो सारे डिजिटल डिजिटल रूप में आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड किए जाते हैं वो डिजी लॉकर में, ठीक है। ठीक उसी प्रकार से डिजी लॉकर के अंतर्गत अंतर्गत ही, ठीक है, आपकी ABC ID आती है और उस ABC ID के माध्यम से आप अपने एकेडमिक जितना भी डेटा होता है उसको कलेक्ट कर सकते हैं, एक जगह पे कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपके मार्क्स वगैरह हुए, ठीक है, और वो मार्क्स आपके क्रेडिट में भी यहाँ पर देखने में आएंगे। आखिर इसका क्या फ़ायदा होता है ये भी बता देते हैं। दरअसल ये जो आपके पूरा डिजिटली डेटा एकेडमिक का कलेक्ट किया जाता है, चाहे आपके रिजल्ट्स के मार्क्स वगैरह होते हैं, ठीक है, जितना भी होता है कि आपका जो भी डिप्लोमा वगैरह होता है, जो भी सर्टिफिकेट वगैरह मिलते हैं आप लोगों को आपके एजुकेशन के दौरान, वो सारे डिजिटल रूप में इस वजह से कलेक्ट किए जाते हैं। इसका फ़ायदा ये रहेगा इस आईडी को बनाने का कि आप अगर मान लीजिए एनईपी के तहत अगर आप लोग एक गैप ले लेते हैं एक साल का, ठीक है, या किसी भी अदर कोर्स में स्विच करना चाहते हैं, तो उसके माध्यम से ये ABC ID आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकती है, ठीक है। ABC ID एक प्रकार से आप सभी को एकेडमिक फेजेस में यहाँ पर ट्रांसफ़र करने के लिए बहुत ही मोबाइल होती है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा मोबिलिटी प्रदान करती है कि आप एक कोर्स से लेकर के दूसरे कोर्स में कैसे स्विच स्विच करते हैं। अगर आपका गैप है तो उस गैप को कैसे अच्छे तरीके से मैनेज किया जा सकता है कि आप किसी भी अदर यूनिवर्सिटी में जा कर के अपना बहुत ही आसानी तरीके से, बहुत ही मोबिलिटी के साथ एडमिशन ले सकते हैं, या फिर एक कोर्स के साथ आप दो कोर्स कैसे मैनेज कर सकते हैं। ये आईडी आपके सारे एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स को कलेक्ट करते हुए इस आईडी के थ्रू आपका जो एडमिशन प्रोसेस होता है, जो आपका एकेडमिक प्रोसेस होता है, वो बहुत ही मोबाइल हो जाता है, मतलब बहुत ही आसान हो जाता है, लचीला हो जाता है, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हुई।
ये चीज़ क्लियर हुई कि ABC ID क्या होती। अब अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि इसके बिना जो एग्जाम फॉर्म है वो नहीं भर सकते हैं। वो क्यों? दरअसल एग्जाम फॉर्म को लखनऊ विश्वविद्यालय को लेकर के आप ये समझ लीजिए, अगर आप एग्जाम फॉर्म भरने जाते हैं और आपसे कोई भी डॉक्यूमेंट मांगा जाता है तो आप ऑन पेपर उस डॉक्यूमेंट को सबमिट करते हैं। तो ये जो झमेला है ये अब आपको इसके थ्रू नहीं करना पड़ेगा। जब आपके सारे डॉक्यूमेंट इस ABC ID के अंतर्गत आ रहे हैं, ठीक है, जब आपने सारे डॉक्यूमेंट डिजिटली अपलोड कर दिए हैं तो बस आप ये आईडी यहाँ पर अपने एडमिशन प्रोसेस में लगा देंगे तो उस आईडी के तहत आपके जितने भी डॉक्यूमेंट हैं वो सारे कैप्चर कर लिए जाएंगे, ठीक है, आपको अलग से सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो जो आपका एक प्रकार से हर एक ऑन पेपर आपको सबमिट करना होता था, ये जो दिक्कत आती थी ये नहीं होगी। अब आप केवल अपनी आईडी डाल दीजिए, जो यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट होगा वो खुद ही कैच कर लेगा कि आपके क्या डॉक्यूमेंट्स, कौन से सेमेस्टर के कितने रिजल्ट रहे हैं, क्या आपका सर्टिफिकेट है, क्या आपका डिप्लोमा रहा है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो एक प्रकार से समझ लीजिए। डिजी लॉकर में क्या होता है, अभी बच्चे बहुत कंफ्यूज, डिजी लॉकर नहीं जानते काफ़ी लोग। डिजी लॉकर मैंने आपको बताया कि एक प्रकार से डिजिटल जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं आपके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स, वो कलेक्ट करने का एक प्रकार से एप्लीकेशन होता है, ठीक है, जिसके थ्रू आपका एक सिक्योरिटी पिन होता है, वहाँ से जाकर के आप अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको सिक्योर भी कर सकते हैं, ठीक। इसी के अंतर्गत आपका ABC ID आता है। अब बात करते हैं कि इस ABC ID को हम कैसे बना सकते हैं, ठीक है, Step By Step इस चीज़ को हम यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सबसे पहले, सबसे पहला काम आपको करना है कि यहाँ पर प्ले स्टोर दिया है, आपके सभी लोगों के मोबाइल में होगा, तो जा करके सिंपली इस प्ले स्टोर पे जाना है, आपको विजिट करना है और इस पे विजिट करने के बाद आपको डालना है डिजी लॉकर, ठीक है। डिजी लॉकर एप्लीकेशन है, उसका नाम डालना है। डिजी लॉकर एप्लीकेशन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर तो मेरे में इंस्टॉल इस वजह से अपडेट करने का आ रहा है, आप लोग का इंस्टॉल लिखा होगा तो आप लोग यहाँ पर इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। इंस्टॉल करके अपने मोबाइल में यहाँ पे डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके बाद जो अगला प्रोसेस होगा उसमें आपका कुछ इस प्रकार से जब आप अपना डिजी लॉकर के एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो इस प्रकार का कुछ इंटरफेस खुलकर आएगा। इस इंटरफेस में क्या करना पड़ेगा, आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन नीचे दिया होगा, ठीक है। तो बस आपको जस्ट गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इस इंटरफेस के माध्यम से जिन लोगों ने डिजी लॉकर का अकाउंट नहीं क्रिएट किया है उनका सबसे पहला यहाँ पर जिम्मेदारी है कि आप लोग अपना अकाउंट क्रिएट करने के लिए क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। जब आप लोग क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपसे कुछ डिटेल मांगेगा। डिटेल क्या कैसी होनी चाहिए बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। जो आपका नाम है, ठीक है, पहले आपका पूरा नेम मांगेगा, जो आपका डीओबी है, डेट ऑफ बर्थ है, वो भी मांगेगा। ये सब कुछ आपका आधार से मैच करता हुआ होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ बहुत ही ध्यान है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप अपना नाम अपने हिसाब से नहीं डाल सकते, जो आधार में लिखा है वही आपको डालना पड़ेगा, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ भी आपको जो आधार में लिखी है वो यहाँ पर डालनी पड़ेगी। क्या है आपका जेंडर, ये डालना है। फिर मोबाइल नंबर, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, मोबाइल नंबर भी आपको वही यहाँ पर पेस्ट करना होगा जो आपका आधार से लिंक होगा। ये चीज़ क्लियर हुई? तो मोबाइल नंबर भी वही, सारी डेटा आपका आधार से लिंक होना चाहिए, ठीक है। फिर आपको ईमेल आईडी और छः डिजिट का एक आपको सिक्योरिटी पिन क्रिएट करना होगा। सिक्योरिटी पिन, सिक्योरिटी पिन क्यों क्रिएट करना है? आप कुछ भी करते हो, आप फेसबुक इंस्टॉल करते हैं, फेसबुक चलाते हैं, INSTAGRAM चलाते हैं, जब आप एक बार अनइंस्टॉल कर देते हैं उसके बाद इंस्टॉल करने पर आपसे लॉगिन करने को बोलता है, ठीक है। तो कुछ ना कुछ पासवर्ड वहाँ पर डालना पड़ता है, तो उस पासवर्ड को इस्तेमाल करने के लिए आपका जो आईडी होता है वो सिक्योर होता है, इस वजह से सिक्योरिटी पिन का इस्तेमाल किया जाता है। तो एक प्रकार से अपने आपके अकाउंट को सिक्योर करने के लिए सिक्योरिटी पिन रहेगा, तो वो सिक्योरिटी पिन आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंगली। सबमिट पे क्लिक कर देंगे जस्ट, ठीक है। जब आप सबमिट पे क्लिक कर देंगे उसके बाद जो आपका डिजी लॉकर है उसका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। इतनी चीज़ क्लियर हुई। अब एक दूसरा प्रोसेस भी यहाँ पर देख लेते हैं। ये तो वो हुआ जिन्होंने अकाउंट क्रिएट ही नहीं किया था, डिजी लॉकर की बात कर रहा हूँ, ABC ID की बात नहीं कर रहा हूँ अभी, ठीक है। तो ये तो वो था जो स्टूडेंट अभी अकाउंट नहीं क्रिएट किए थे, लेकिन जो बच्चे अकाउंट क्रिएट कर चुके हैं या काफ़ी समय से उनके में डिजी लॉकर एप्लीकेशन है लेकिन उन्होंने विजिट नहीं किया है, तो उनके में साइन इन करने को बोलेगा, ठीक है। आप लोग क्या करेंगे, साइन इन करेंगे। जिन्होंने डाउनलोड किया, जिनके अकाउंट बना हुआ है, अगर आपका अकाउंट बना है तो आप साइन इन करेंगे, ठीक है। अब साइन इन के लिए यहाँ पे क्या प्रोसेस रहेगा, साइन इन के लिए बस आपसे कुछ डिटेल मांगेगा। जैसे कि सबसे पहला डिटेल है कि आपको अपना मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा, ठीक। एक चीज़ ध्यान से सुनिएगा, या तो आप लोग मोबाइल नंबर से अपना लॉगिन कर सकते हैं यूज़र नेम से, या फिर आप लोग अपना आधार से लॉगिन कर सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपना आधार से लॉगिन करिएगा। आधार नंबर, जब आप आधार पे क्लिक करेंगे तो आपका आधार नंबर मांगेगा मोबाइल नंबर की जगह, ठीक है। तो आप लोग अपना आधार नंबर डाल करके फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, जो आधार नंबर रहेगा। इस वजह से क्योंकि आधार नंबर से जब आप डालेंगे तो जो ओटीपी आएगा आपके आधार नंबर से लिंक जो नंबर होगा मोबाइल नंबर उस पर आएगा, तो इससे ये भी वेरिफिकेशन हो जाएगा कि आपने आपका नंबर यहाँ पे चल रहा है, आधार से जो लिंक है कि नहीं चल रहा है, ठीक है। अगर नहीं चल रहा है तो उसे आप लोग जल्दी से जल्दी उसको ऑपरेट करा सकते हैं, ठीक है, उसको अपडेट करा सकते हैं। ये चीज़ क्लियर हुई। इसके बाद का जो स्टेप है, फिर क्या, मान लीजिए कि आधार का नंबर मैंने डाल दिया, ठीक है। आधार नंबर डालने के बाद आपके आधार नंबर से लिंक जो मोबाइल नंबर होगा उस पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। इसके बाद आपको एक कैप्चा डालना होगा, कैप्चा डालने के बाद जस्ट आपको सबमिट कर देना होगा। जब आप सबमिट कर देंगे उसके बाद आपका जो सिक्योरिटी पिन होगा, यानी जब आपने अकाउंट क्रिएट किया होगा तो आपसे सिक्योरिटी पिन मांगेगा, जो आपने अकाउंट क्रिएट करते समय बनाया होगा वो सिक्योरिटी पिन आपको डालना होगा। अगर बाई चांस आप भूल गए हैं तो फॉरगेट सिक्योरिटी पिन पे क्लिक करके आप लोग एक बार फिर से अपना सिक्योरिटी पिन जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। सबमिट पे आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद सिंपली आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर खुलकर आएगा, ठीक है। अब इस तरह के इंटरफेस में आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहली चीज़ जो ध्यान में रखनी है, डिजी लॉकर का पूरा आपका एप्लीकेशन ओपन हो गया है, आपका अकाउंट बन गया है, आपने अपना अकाउंट साइन इन कर लिया है एक प्रकार से, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन आपको देखना पड़ेगा इशूड। इसका मतलब क्या होता है समझिए, इशूड का मतलब है, ये देखिए, इशूड का मतलब है ऐसे डॉक्यूमेंट जो आप अपने इस डिजी लॉकर में अपलोड कर चुके हैं, ठीक है। मैंने देखिए आधार अपलोड कर दिया है, क्लास टेन की मार्कशीट, इंटर की marksheet, income certificate, PAN verification, ये सारा रिकॉर्ड मैंने अपलोड कर दिया है। अगर आपने कुछ नहीं किया है तो यहाँ पे नो रिकॉर्ड्स फाउंड यहाँ पर आएगा, ठीक है। लेकिन हमने इतने डॉक्यूमेंट अपलोड किए तो दिखा रहा है, ठीक है। ये तो हुआ इशूज। इशूज, इशूज का मतलब है कि ऐसे डॉक्यूमेंट जो आप इशू कर चुके हैं, ठीक है, जो आप अपलोड कर चुके हैं, ठीक। अब बात करते हैं कि हमें ABC ID create करनी, वो कैसे क्रिएट होगी, जो कि हमारा मेन मोटिव है। तो सिंपली आपको यहाँ पे सर्च का ऑप्शन दिख रहा है बच्चों, सर्च पे आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। जब आप लोग सर्च पे क्लिक करेंगे उसके बाद मान लीजिए मैंने सर्च किया एबीसी, जैसे ही मैंने एबीसी सर्च किया तो यहाँ पर लिख कर आया एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स, ठीक है। तो ये वाला जो ऑप्शन है अपार या ABC ID कार्ड, जो कि दिल्ली के द्वारा यहाँ पर ऑथराइज्ड किया गया है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये पूरी तरीके से ऑथराइज्ड है, ठीक है। तो इस पर आप क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आएगा, जिसमें आपसे कुछ आपकी ऑफिशियल डिटेल्स मांगेगा। अब वो जो ऑफिशियल डिटेल्स है वो आप ये मत समझिएगा कि ये तो हम डाल चुके हैं क्रिएट अकाउंट करते समय, ठीक है, ये उनसे अलग है, क्योंकि आप डिजी लॉकर के माध्यम से अपना जो ABC ID है वो क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। एकेडमिक डॉक्यूमेंट के स्टोर के लिए इसको हम लोग बोल सकते हैं कि जो भी आपका एकेडमिक स्टोर हाउस, इसे एकेडमिक स्टोर हाउस भी बोलते हैं क्योंकि आपके एकेडमिक डेटा यहाँ पर स्टोर किया जाता है, ठीक है। सबसे पहले आपको अपना नाम डालना होगा ABC ID को क्रिएट करते समय। नाम कैसा होगा, वही नाम जो आपके आधार कार्ड में होगा, ठीक है। फिर इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी जो आपके आधार कार्ड में होगी। इसके बाद आपका जेंडर डालना होगा, फिर आपको आइडेंटिटी टाइप डालना होगा, ठीक है। अब ये आइडेंटिटी टाइप क्या होता है, आइडेंटिटी टाइप देखिए, जैसे कि आप लोग अपना रिजल्ट जब चेक करते हैं तो रोल नंबर डालकर, ठीक है, रोल नंबर के साथ आप लोग डेट ऑफ बर्थ डालते हैं। ठीक इसी प्रकार से आइडेंटिटी टाइप का मतलब होता है कि कोई एक आइडेंटिटी टाइप जो आपके एकेडमिक डेटा को पूरी तरीके से यहाँ पर सिग्निफाइड कर रहा हो, ठीक है, उसको डालेंगे, ठीक है। तो वो आपका कौन सा हो सकता है, या आपको चूज करना है। हो सकता है कि प्रोविजनल अपार हो, रोल नंबर आप रोल नंबर के थ्रू आप यहाँ पर कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है, या फिर इनरोलमेंट नंबर यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट की तरफ से होगा उसके माध्यम से, या न्यू एडमिशन है अगर आपका, अगर आपको अभी तक कोई भी डेटा नहीं मिला, ना रोल नंबर मिला, ना रजिस्ट्रेशन नंबर मिला, ना इनरोलमेंट नंबर मिला है, तो आप न्यू एडमिशन पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, ठीक है, मतलब न्यू एडमिशन का मतलब आप लोग न्यू एडमिशन है, अभी आपको सारी डिटेल्स नहीं मिली हैं, जब मिलेंगी तब, ठीक है। और नन, अगर आपके पास कुछ भी नहीं तो आप लोग नन भी क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन, लेकिन अगर उस हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी बच्चों के पास यहाँ पर जो होगा वो रोल नंबर आ गया होगा, ठीक है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप लोग रोल नंबर के माध्यम से कर सकते हैं। अगर रोल नंबर भी नहीं है तो आप लोग यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर के माध्यम से यहाँ पर कर सकते हैं। ये चीज़ क्लियर हुई, ठीक है। तो आइडेंटिटी टाइप का मतलब कि सेलेक्ट आइडेंटिटी टाइप आपका क्या होगा जिसके माध्यम से आप अपनी ABC ID को पहचान दे सकते हैं, ठीक है, रोल नंबर के माध्यम से, ठीक है, ताकि वो आपके अकाउंट को वेरीफाई तो कर सके कि आप किस एकेडमिक डेटा के थ्रू आना चाहते हैं। आपका रिजल्ट रोल नंबर के माध्यम से चेक किया जाता है। उसी प्रकार एक आइडेंटिटी टाइप होना चाहिए जिसके माध्यम से आपके डेटा को चेक किया जा सके। समझ में आई बात, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। अब बात आती है आइडेंटिटी वैल्यू की। ये आइडेंटिटी वैल्यू क्या है सर? आइडेंटिटी टाइप तो समझ में आ गया है, आइडेंटिटी वैल्यू क्या है? आइडेंटिटी वैल्यू आपका वही होगा जो आइडेंटिटी टाइप आपने डाला होगा, ठीक है। यानी कि हमने रोल नंबर तो डाल दिया कि मेरा आइडेंटिटी टाइप रोल नंबर है, लेकिन वो रोल नंबर क्या है, ठीक है, कितना रोल नंबर है, ठीक है। मान लीजिए किसी का रोल नंबर है वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, जो भी आपका रोल नंबर होगा वो डाल देंगे, या फिर जो भी आपका इनरोलमेंट नंबर होगा, ठीक है, वो डाल देंगे आप लोग, ठीक है। इनरोलमेंट नंबर कुछ भी हो सकता है आपका, L U two three double zero, ठीक है, ऐसे करके जो भी इनरोलमेंट नंबर होगा आप लोग डाल सकते हैं, ठीक। ये चीज़ आपकी फाइनल हुई। अब बढ़ते हैं आगे। हाँ, इसके बाद आप लोग का यहाँ पर एडमिशन ईयर पूछेगा। एडमिशन ईयर में आपको क्या करना है, बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। एडमिशन ईयर मतलब जिस साल ने आपका एडमिशन हुआ है, अभी प्रेजेंट की बात कर रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए कि कोई भी स्टूडेंट है वो सेकेंड ईयर में है, ठीक है, वो सेकेंड ईयर में है, उसने सेकेंड ईयर में एडमिशन लिया है और उसने जो अपना आप लोग की जो वो फीस रिसिप्ट मिली होगी, उस फीस रिसिप्ट में आपका मान लीजिए कि नवंबर डेट पड़ा हुआ है, ठीक है, तो उस हिसाब से आप देखेंगे कि किस ईयर में आपने एडमिशन लिया है अपने फीस रिसिप्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। नवंबर है, इसका मतलब क्या हम बात कर रहे हैं 2023 की, यानी एडमिशन आपने 2023 में लिया है। अब ऐसा नहीं है कि आप 2024 में आप 2024 डाल दोगे, नहीं डाल सकते, क्योंकि एडमिशन ईयर आपका 2023 है, आपने एडमिशन 2023 में लिया है ना, भले ही वो कोर्स आज, वो जो ईयर है वो आज आपका चल रहा है, लेकिन एडमिशन तो आपने 2023 में लिया है, तो 2023 आप एडमिशन डालेंगे। उसके बाद सेलेक्ट इंस्टीट्यूशन नेम, ठीक है, आपको संस्था का नाम देना है। अब संस्था के नाम में आपको यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ, चाहे आप यहाँ पर university of Lucknow main campus से हो या फिर किसी एफिलिएटेड कॉलेज से हो, आपको यूनिवर्सिटी का नाम देना है।
अब यूनिवर्सिटी का नाम देने के लिए सेलेक्ट इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशन नेम पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आएगा जिसमें आपको ऑप्शन दे देगा काफ़ी सारे, ठीक है, ये, ये कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये काफ़ी ऑप्शन आपको दे देगा। लेकिन अगर आपको ढूंढना है तो सिंपल क्या करेंगे, ये आपको सर्च बार दिख रहा होगा, ठीक है। अब एक चीज़, एक काम करिएगा, ये जो सर्च बार है इसमें आप लोग Lucknow University में सर्च करिएगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग Lucknow University ना सर्च करिएगा, आप लोग नीचे स्क्रॉल करिएगा, देखिए अल्फ़ाबेट वाइज होंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको अल्फ़ाबेट वाइज यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। ये ए ए ए ए ए, फिर आप स्क्रॉल करते चल जाएंगे, B C, alphabet alphabet wise मिल जाएंगे। तो उस हिसाब से आप लोग यू पर जाइएगा, क्योंकि यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ है, ठीक है। तो जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ है, तो इस वजह से आपको यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ, तो आपको लखनऊ डायरेक्ट नहीं सर्च करना, आपको यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ सर्च करना है। तो आपको यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ मिल जाएगा। उसके बाद आप लोग Lucknow University, ये देखिए यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ, ठीक है, इस ऑप्शन को सर्च करेंगे यूनिवर्सिटी ऑफ लखनऊ, आपका आ जाएगा। आप यहाँ पर सबमिट डाल देंगे। इसके बाद आपसे पूछेगा कि डिटेल्स से आप जो है पर्पज़ ऑफ फेचिंग डॉक्यूमेंट सारे आपसे क्लेरिफिकेशन मांगेगा। आपको जस्ट ग्रीन टिक पे क्लिक कर देना है। ग्रीन टिक पहले से ही लगा होगा, चेक कर लीजिएगा, अगर नहीं लगा होगा तो आप लोग क्लिक कर देंगे। उसके बाद गेट डॉक्यूमेंट पे आप लोग सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। इसके बाद आपका जो इंटरफेस है कुछ इस तरह से खुलकर आएगा। यहाँ पर फेचिंग लिखकर आ रहा होगा। फेचिंग का मतलब है कि वो प्रोसेस में है, ठीक है, वो प्रोसेसिंग कर रहा है अभी, यानी कि जो आईडी आपने क्रिएट की है अपने एबीसी की वो प्रोसेसिंग में है। यहाँ पर आपका फेचिंग लिखकर आ रहा होगा, ठीक है, रेड कलर से फेचिंग लिखकर आ रहा होगा। इसका मतलब है थोड़ा वेट कर लीजिए, अभी आपका प्रोसेसिंग में है, मुश्किल से एक मिनट के अंदर आपका ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि वो जो इशूड वाला ऑप्शन था, इसी वजह से मैंने इशूड में बोला था कि अब इशूड वाले ऑप्शन में मेरा ये भी ऐड हो गया है। पहले पहले सिर्फ इतना था, आधार था, टेंथ की मार्कशीट थी, इलेवंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट थी, इनकम सर्टिफिकेट था, पैन था, लेकिन अब हमारा आईडी कार्ड जो ABC ID card है वो भी ऐड हो गया है, ठीक है। तो इसके माध्यम से ये सारे डॉक्यूमेंट्स मेरे इशूड हो गए हैं, इशू कर दिए गए हैं। इसमें से अभी ये प्लस हुआ है, यानी ऐड हुआ है हमारा ये ABC ID। अब इसके बाद क्या करना है, सिंपली अब आपका कुछ इस तरह का ये खुलकर आ जाएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, जब आप इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आपका कुछ इस तरह का खुलकर आ जाएगा। ये आपका एक प्रकार से आईडी कार्ड होगा, ठीक है, जो कि ABC ID card होगा। अब इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसी के किनारे देखिएगा आपका थ्री डॉट होगा, इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। व्यू पीडीएफ पे क्लिक करेंगे तो आप व्यू पीडीएफ पे क्लिक करने के बाद आपका कुछ इस तरह का पीडीएफ खुलकर आ जाएगा। इसके माध्यम से आप यहाँ पर जाकर के डाउनलोड करके आप अपना जो एक पीडीएफ के तौर पर ये डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आपका जो एक कार्ड है ABC ID card, ये डाउनलोड हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक आईडी नंबर दिया जाएगा जो कि यहाँ पर अभी हिडन हुए, ठीक है। ये आपका नेम होगा, डेट ऑफ बर्थ होगी, जेंडर होगा, आईडी नंबर आपका यहाँ पर दिया होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। मेन चीज़ जो आपको यहाँ पर याद रखनी है वो ये है, सारे डॉक्यूमेंट जितने भी आपने लगाए, डिटेल जो भी दिए हैं, आधार से वेरीफाई होना चाहिए। ध्यान रखिएगा, अगर आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक नहीं है तो अभी बैंक में जाइए, डिजी लॉकर क्रिएट करने से पहले या आईडी क्रिएट करने से पहले अपने ऐसे मोबाइल नंबर को जो कि चालू हो, ऐसा मत लगा देना जो दो साल पहले बंद हो गया हो, क्योंकि ओटीपी उसी पे आएगा, ठीक है। उसको जा करके अपने आधार से लिंक करवाइए, क्योंकि उसी पर ओटीपी आएगा, उसी ओटीपी के माध्यम से आप अपना आईडी जो एबीसी का है वो जनरेट कर पाएंगे, ठीक है। तो फिलहाल के लिए आप यहाँ पर इतना ही, लेकिन हम आपको यहाँ पर कुछ बताना भी चाहते हैं। अभी आप लोग सेमेस्टर एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है। तो सेमेस्टर एग्जाम में आप सभी स्टूडेंट्स होंगे यहाँ पर, तो सेमेस्टर एग्जाम के लिए ये आईडी बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि अब आपको फॉर्म अगले सेमेस्टर में जाना है, अगले ईयर में जाना है, तो इसी के थ्रू अब आप एडमिशन लेंगे और आपको तैयारी भी करनी है। आपको पता है कि ये जो आपका सेमेस्टर एग्जाम है L U M C Q based कराता है, ठीक है, एमसीक्यू बेस्ड कराता है। अगर आप पूरी प्रिपरेशन करना चाहते हैं, आप किसी भी कोर्स से हो, BA, Bcom, Bsc, BLLB या एलएलबी, ठीक है, सेमेस्टर एग्जाम की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर किसी भी कोर्स से हो, उसके लिए बस सिंपली आपको तैयारी करने के लिए करना है कि Target Gurukul जो हम लोगों का मोबाइल ऐप है उसे आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। उसको डाउनलोड करने से क्या होगा कि आप लोग अपने अकॉर्डिंगली जो भी कोर्स चाहते हैं, जिस कोर्स में इनरोल होना चाहते हैं, वहां से जाकर के आप अपनी प्रिपरेशन को एक बेहतर अंजाम तक ले जा सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर आपको सिर्फ एमसीक्यूज नहीं मिलेंगे, एमसीक्यूज कैसे पूछे जाएंगे, कैसे घुमा के पूछे जाएंगे विद फुल गाइडेंस, ठीक है, और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं वो भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है, और बहुत ही बहुत ही मिनिमम कॉस्ट में आप जा करके विजिट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, अगर आपको लगता है वीडियो अच्छी लगी है, आपको इन्फॉर्मेटिव लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी है वीडियो, लाइक जरूर कीजिएगा। अगर नहीं लगी कोई बात नहीं, बट रिस्पॉन्स जरूर दीजिएगा। आपके पास ऑप्शन लाइक का भी होता है, अनलाइक का भी, ठीक है, और कमेंट करके जरूर बताइएगा। कोई भी किसी प्रकार का डाउट है, क्यूरी है, आप लोग कमेंट करके जरूर पूछेगा, हम लोग उसका अवश्य रिप्लाई देंगे, ठीक है। फिलहाल हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।